हेलो एवरीवन, आज का हमारा डिस्कशन होने वाला है CUET M.Com Entrance 2025 पे। अगर हम लोग एमकॉम कोर्स की बात करें तो इसका जो कोर्स कोड है वो है copg08। आज ना इस पे हम लोग पूरा डिटेल डिस्कशन करेंगे क्योंकि आपकी जितनी भी क्वेरीज होती हैं वो सब हमने यहाँ डील करने का ट्राई किया है। हमारा Paper Pattern क्या होता है, क्या हमारा Syllabus है, कौन-कौन से सब्जेक्ट्स हमें पढ़ने हैं, किस तरीके से आपको नोट मेकिंग कर लेनी चाहिए एग्ज़ाम के पहले, किस तरीके से आपको रिविजन करना चाहिए, एंड हमारी जो अपकमिंग क्लासेस हैं related to MCom entrance exam 2025, उस पर भी हम आप लोगों को पूरी इन्फॉर्मेशन प्रोवाइड कर देंगे, सो that जो भी इंटरेस्टेड स्टूडेंट्स हैं वो डायरेक्टली हमसे कॉन्टैक्ट कर पाएँ। तो देखो, सबसे पहला हमारा डिस्कशन ही यही है कि Paper Pattern क्या होता है, क्योंकि बहुत इंपॉर्टेंट है। आपको यही नहीं पता होता कि Paper Pattern क्या है। जो पेपर 2025 में कंडक्ट होने वाला है उसमें ओवरऑल 75 एमसीक्यूज़ पूछे जाते हैं। पिछले साल तक ये 100 एमसीक्यूज़ थे, मतलब 2023 तक ये 100 एमसीक्यूज़ थे, बट 2024 ऑनवर्ड से इन्होंने अपना नंबर ऑफ क्वेश्चंस कम कर दिया है और अब सिर्फ 75 एमसीक्यूज़ एग्जाम में पूछे जाते हैं। हर एक क्वेश्चन अगर आप करेक्ट कर रहे हो तो आपको 4 मार्क्स मिलेगा, मतलब ओवरऑल आपका पेपर कितने मार्क्स का हो गया, 300 मार्क्स का। और अगर आप नेगेटिव कर रहे हो, मान लेते हैं कि अगर आप हर एक क्वेश्चन का नेगेटिव आंसर कर रहे हो तो माइनस वन मार्किंग है, ठीक है। तो ये याद रखना कि ओवरऑल आपका जो पेपर है अब वो 400 मार्क्स का नहीं है, ओनली 300 मार्क्स का है। और हर एक क्वेश्चन करेक्ट करने पे जहाँ 4 मार्क्स मिलेगा, इनकरेक्ट करने पे 1 मार्क्स है, मतलब नेगेटिव मार्किंग है। इसीलिए हम लोग कहते हैं जब भी आप क्वेश्चन अटेम्प्ट करो तो बहुत सोच समझ करके करो, सारे नंबर ऑफ क्वेश्चन अटेम्प्ट करने की ज़रूरत नहीं है। नेक्स्ट देखो, टाइमिंग की बात करें तो जो हमें ओवरऑल टाइमिंग मिलता है वो मिलता है 1 आवर 45 मिनट्स का, मतलब 60 मिनट्स प्लस 45 मिनट्स आपको ये टाइम पीरियड दिया जाता है। 105 मिनट्स का टाइम पीरियड दिया जाता है, सो that आप 75 एमसीक्यूज अटेम्प्ट कर पाओ, ठीक है। तो ऑलमोस्ट हर एक क्वेश्चन के लिए आपके पास 1.5 मिनट अप्रॉक्स होता है कि आप उसको रीड करके आंसर कर पाओ। एंड उसमें बहुत सारे जैसे न्यूमेरिकल क्वेश्चंस होंगे related to maths, stats, costing, तो उसमें नो डाउट आपको थोड़ा सा ज़्यादा टाइम लगता है। तो ये ओवरऑल हमारा Paper Pattern था। अब हम लोग किसकी बात करेंगे बेटा, Syllabus की। तो Syllabus में सबको पता होगा कि ओवरऑल 24 सब्जेक्ट्स हैं related to MCom entrance exam, और उनको ना हमने बहुत कंसाइज वे में यहाँ मेंशन कर दिया है, क्योंकि ना बहुत बार क्या होता है कि आप लोगों को सब्जेक्ट्स ही नहीं पता होते हैं और 24 सब्जेक्ट्स जब अलग-अलग हम लोग बताते हैं ना तो कंफ्यूज हो जाते हो थोड़ा तुम लोग। इसीलिए हमने यहाँ पे देखो हेडिंग की सब हेडिंग कर दी है। जैसे पहला ओवरऑल अगर इकोनॉमिक्स लोगे तो इकोनॉमिक्स में हमारे पास 4 सब्जेक्ट्स हैं। पहला है माइक्रो इकोनॉमिक्स, फिर है macro economics, Indian economic structure and quantitative economics. Overall ये 4 सब्जेक्ट आपके इकोनॉमिक्स से ही रिलेटेड है, है चारों अलग-अलग। अगर हम लोग Syllabus देखेंगे, डिटेल में तो हर एक सब्जेक्ट से रिलेटेड अलग अलग टॉपिक्स दिए गए हैं, ठीक है। देन हमारे पास एक मेजर सब्जेक्ट है बैंकिंग का, जिसमें हमारे पास तीन सब्जेक्ट्स हैं, currency banking, law and practice of banking, development banking. तो ये ओवरऑल हमारे पास सात सब्जेक्ट हो गए। फिर मैनेजमेंट में देखो, एक तो एसेंशियल ऑफ मैनेजमेंट है जिसको हम लोग बिजनेस मैनेजमेंट भी बोल सकते हैं, और एक सब्जेक्ट है ऑफिस मैनेजमेंट। ये अगर देखा जाए ना तो ये थोड़ा नया सब्जेक्ट है। मोस्ट ऑफ द टाइम हमने स्टूडेंट्स के मुँह से सुना है कि मैम हमने तो ये बीकॉम में नहीं पढ़ा है, तो बीकॉम में ये कुछ कॉलेजेस में थे, कुछ कॉलेजेस का ये Syllabus का पार्ट नहीं था, तो ये आप लोगों के लिए एक नया सब्जेक्ट है। देन अकाउंटिंग में देखोगे तो अकाउंटिंग है जिसमें बेसिकली अकाउंट से ही रिलेटेड सारे चैप्टर्स हैं, hire purchase, branch etcetera and cost accounting है। देन मैथ्स एंड स्टैटिस्टिक्स ये पूरा न्यूमेरिकल है जिसमें बिजनेस मैथमेटिक्स है, स्टैटिस्टिकल मेथड्स है, अप्लाइड एंड बिजनेस मैथमेटिक्स है। अप्लाइड एंड बिजनेस स्टैटिस्टिक्स है, प्लीज़ इसको करेक्ट कर लेना, यहाँ पे मिस प्रिंटिंग है, ये अप्लाइड एंड बिजनेस स्टैटिस्टिक्स है क्योंकि स्टैटिस्टिक्स से रिलेटेड ना तुम लोग के दो सब्जेक्ट है और मैथ्स से रिलेटेड एक सब्जेक्ट है। देन लॉ में देखो बिजनेस लॉ है, कंपनी लॉ है, इंश्योरेंस लॉ है, इनकम टैक्स लॉ है। मार्केटिंग से रिलेटेड हमारे दो सब्जेक्ट्स हैं, selling advertising, marketing practice and finance, और बाकी सबको ना हमने अदर्स की कैटेगरी में ले लिया है, जैसे पब्लिक फाइनेंस है, ट्रेड ऑफ इंडिया है, बिजनेस ऑर्गेनाइजेशन है, कंटेम्प्रेरी ऑडिट है, इनकी कोई कैटेगरी नहीं बना करके इनको अदर्स में रख दिया। तो इस तरीके से ना सिंप्लीफाइड वे में हमने यहाँ पे मेंशन किया आप लोगों का Syllabus, सो that आप लोगों को भी थोड़ा सा ईजी पड़े Syllabus समझने में और ये पता करने में कि कौन कौन से सब्जेक्ट्स आपके हैं। आप Syllabus से रिलेटेड एक बहुत इंपॉर्टेंट इन्फॉर्मेशन प्रोवाइड करें कि बहुत सारे स्टूडेंट्स की ना हमेशा क्वेरी आती है हर साल कि मैम इनमें से आप कुछ इंपॉर्टेंट सब्जेक्ट्स बता दो ना जिनसे हम लोगों को सबसे ज़्यादा अच्छे से पढ़ाई करनी है या जिसकी कवरेज हमें ज़्यादा अच्छे से करनी है। देखो हम सीधे सीधे बता दें कि अगर हम लोग CUET की बात करें, और पहले ना CUET का नाम था CUCET, ठीक है, जब ये इंट्रोड्यूस्ड हुआ था तो CUCET का कॉन्सेप्ट था एंड बाद में इसका नाम हो गया CUET। है दोनों चीज़ सेम ही, ठीक है, तो एंट्रेंस एग्जाम ही ना। बट पहले क्या था ना, जब CUCET के नाम से ये इंट्रोड्यूस हुआ था, नया नया ये इंट्रोड्यूस हुआ था, तब ना इसके जो MCQs आते थे बहुत सिंपल आते थे, मतलब एडवांस लेवल के नहीं आते थे, बहुत बेसिक लेवल के क्वेश्चंस यहाँ पूछे जाते थे। एंड ना दो साल से यही पैटर्न चल रहा था कि ये लोग क्या करते थे कि कुछ इंपॉर्टेंट सब्जेक्ट्स उठा, उठाते थे, उसी से क्वेश्चंस पूछते थे। बट अगर आप लोग Paper Pattern देखोगे 2023 का, 2024 का, मतलब इधर जो दो साल से पेपर हो रहा है, अगर वो Paper Pattern आप देखोगे तो नो डाउट उसमें जो क्वेश्चंस आते हैं ना वो बहुत एडवांस लेवल के क्वेश्चंस आप कवर करते हैं। हम ये नहीं कह रहे कि न्यूमेरिकल कवर करते हैं, अभी तो थ्योरी ही कवर कर रहे हैं ये, बट जो थ्योरी भी पूछते हैं ना वो बहुत एडवांस लेवल की होती है। मतलब उसके लिए आपके जब तक बेसिक्स नहीं क्लियर होंगे, जब तक कॉन्सेप्ट्स नहीं क्लियर होंगे, तब तक आप उन MCQs का आंसर नहीं कर सकते हो।
प्लस जो ये सब्जेक्ट ये कवर करते हैं, कवरेज करते हैं ना, ऑलमोस्ट ये सारे सब्जेक्ट से एक दो तीन इस तरीके से न्यूमेरिकल्स या थ्योरी पूछते हैं। तो अब आप ये नहीं कह सकते कि मैम इनमें से कोई सब्जेक्ट आप बता दो जो important exam point of view से। ये सारे के सारे, ये जो ओवरऑल 24 सब्जेक्ट्स हैं ना बेटा, ये सारे एग्जाम पॉइंट ऑफ व्यू से उतने ही इंपॉर्टेंट हैं। आपको हर एक सब्जेक्ट की अच्छी नॉलेज होनी चाहिए, ठीक है। तो इनमें से हम कोई भी सब्जेक्ट तुम लोग को इम्पोर्टेंट नहीं बता रहे, क्यों? क्योंकि मेरा ये सारा ही 24 सब्जेक्ट्स इंपॉर्टेंट है एग्जाम पॉइंट ऑफ व्यू से। अब इसके बाद एक ना तुम लोग पॉइंट समझो नोट मेकिंग का, क्योंकि ना बहुत सारे स्टूडेंट्स को लगता है कि ठीक है कहीं से भी स्टडी मटेरियल ख़रीदा, या मान लो हम ही से आपने स्टडी मटेरियल ख़रीद लिया, परचेज़ कर लिया, क्लासेस परचेज़ कर ली, एंड उसके बाद आप उसी को पढ़ करके चले जाते हो, बट एग्ज़ाम के लिए, एग्ज़ाम टाइम के लिए आप किसी भी तरह की नोट मेकिंग नहीं करते, जबकि ये बहुत इंपॉर्टेंट है। चाहे आप सेल्फ स्टडी करो, चाहे कहीं से कोचिंग परचेज़ करो, क्लासेस परचेज़ करो, चाहे स्टडी मटेरियल परचेज़ करो, आपकी नोट मेकिंग ज़रूरी है। क्यों? क्योंकि एग्ज़ाम में एमसीक्यूज़ क्वेश्चन पूछने हैं। एग्ज़ाम में कभी भी आपसे पूरा फुल फ्लैश क्वेश्चन तो पूछेगा नहीं, जब भी पूछेगा एमसीक्यूज़ फॉर्म में पूछेगा, है ना। तो जब एमसीक्यूज़ की आप बात करो ना, तो इसके लिए आपको छोटे-छोटे पॉइंट्स नोट्स में बना लेने चाहिए। क्यों? क्योंकि इससे आपको रिवीजन में बहुत ज़्यादा हेल्प मिलती है। हर बार तो आप पूरा का पूरा स्टडी मटेरियल या पूरा का पूरा कॉन्सेप्ट गो थ्रू नहीं कर सकते ना। जैसे अगर मान लो हम एक छोटा सा एग्जाम्पल दे रहे हैं कि आपको पढ़ना है फंक्शंस ऑफ बैंक, ठीक है। आज मान लो आपने कहीं क्लास ज्वाइन की, हमारी क्लासेस परचेज़ की, या आप सेल्फ स्टडी कर रहे हो कैसे भी, तो फंक्शंस ऑफ बैंक में आपने सारे पॉइंट्स को बहुत डिटेल में पढ़ लिया, बट क्या एग्ज़ाम में ये डिटेल आपके काम आने वाली है? नहीं, क्योंकि सब्जेक्टिव तो है ही नहीं, आपका तो ऑब्जेक्टिव एग्ज़ाम है। तो आपको इन पॉइंट्स की सिर्फ हेडिंग याद रखनी है और उन हेडिंग की ही आप क्या करते हो, नोट मेकिंग करते हो। तो ना ये आदत अभी से बनाओ कि हर एक कॉन्सेप्ट की जितनी रेलेवेंट चीज़ें हैं उसको आप कहीं नोट डाउन कर लो। अभी कोई एक और क्वेश्चन जो स्टूडेंट्स हमसे जनरली पूछते हैं वो ये पूछते हैं कि मैम 300 में से हमें कितना मार्क्स स्कोर करना चाहिए या कितने नंबर ऑफ क्वेश्चंस हमें अटेम्प्ट करने चाहिए सो that हमारा आराम से किसी भी कॉलेज में एडमिशन हो जाए। हम मिनिमम मार्क्स की अगर बात करें तो मिनिमम मार्क्स जो हमारा टारगेट होना चाहिए ना, 200 मार्क्स का टारगेट होना चाहिए। क्योंकि अगर आप 2024 का Paper Pattern देखोगे ना तो उसके अकॉर्डिंग जो हाईएस्ट मार्क्स गए थे वो गए थे 197। तो डिपेंड करता है जैसा आपका पेपर का लेवल होगा, डिफिकल्टी लेवल होगा, अकॉर्डिंगली आपके कट ऑफ्स भी जाएंगे। अभी हम फिलहाल कट ऑफ्स पर डिस्कशन नहीं कर रहे हैं, अभी हम सिर्फ इस पर डिस्कशन करें कि हमारा माइंडसेट कितना होना चाहिए। अगर हमारा माइंडसेट है ना कि हम 300 में से मिनिमम 200 मार्क्स गेन करेंगे, तब तो देखो किसी भी कॉलेज में, कोई भी कॉलेज, चाहे दिल्ली यूनिवर्सिटी हो, चाहे बीएचयू हो, या कोई भी कॉलेज आपके प्रेफरेंस का हो, उसमें बहुत आराम से आपका एडमिशन हो जाएगा। और जब हम लोग अपना टारगेट मिनिमम लेकर के चलते हैं ना, तभी कहीं जा करके उसको अचीव भी कर पाते हैं। अब आपने स्टार्टिंग में ही सोच लिया कि हमें 150 मार्क्स लाने, तब तो बात ही खत्म हो गई।
तब तो फिर आप 150 160 के ही आसपास रहोगे या इनफैक्ट उससे भी कम मार्क्स आपके आएंगे। तो हमेशा माइंड में ये चीज़ लेकर के चलना कि आउट ऑफ 300 हमें 200 मार्क्स स्कोर करने हैं एट एनी कॉस्ट, ठीक है। और ये 200 मार्क्स स्कोर करने के लिए आपको सारे सब्जेक्ट्स को इक्वल इंपॉर्टेंस देनी पड़ेगी। अगर आप ये सोचोगे कि बड़े-बड़े सब्जेक्ट्स या जिनसे ज़्यादा क्वेश्चंस आते हैं लाइक कॉस्टिंग है, स्टैटिस्टिक्स है, जो कॉमन सब्जेक्ट्स हैं, आपको लगेगा कि इसको अच्छे से तैयार कर लें और बाकी सब्जेक्ट्स को इग्नोर कर दें तो हम बहुत आराम से अपना टारगेट अचीव कर पाएंगे। नहीं, पॉसिबल ही नहीं है। सारे 24 सब्जेक्ट्स को आपको इक्वल इंपॉर्टेंस देनी है। हर एक सब्जेक्ट को आपको डिटेल में रीड करना है, डिटेल में पढ़ना है, उनके एमसीक्यूज़ अच्छे से प्रैक्टिस करनी है, तब जा कर के कहीं मानना कि आप अपना टारगेट अचीव कर पाओगे, ठीक है। तो ये ओवरऑल वो सारे क्वेश्चंस थे जो आप लोग हमसे पूछते हो related to MCom entrance exam CUET 2025 की अगर हम लोग बात करें तो। अब आगे हम लोग डिस्कशन करेंगे कि ये जो हमारी क्लासेस स्टार्ट हो रही हैं, नो डाउट फर्स्ट बैच हमारा नाइन्थ ऑफ अगस्त से स्टार्ट हो रहा है एंड आगे भी हमारे नए बैचेस स्टार्ट होते रहेंगे। बट जो स्टूडेंट जितनी जल्दी ज्वाइन करेगा, देखो उसको उतना बेनिफिट मिलता है, क्योंकि क्लासेस में आपको तीन चीज़ें मिलनी हैं। एक तो आपको क्लासेस मिलेंगी जो Online Classes होंगी। अच्छा, यहाँ पे हम ये क्लियर कर दें कि ये लाइव क्लासेस नहीं होती। बहुत बच्चे हमसे कहते हैं मैम आपने तो लाइव क्लासेस बोला था, हमने कभी भी लाइव क्लासेस के लिए कमिटमेंट नहीं की और उसका बहुत बड़ा रीज़न है कि आप में से कम से कम 90% स्टूडेंट्स ऐसे होते हो जिनको एमकॉम की रेगुलर क्लास अटेंड करनी होती है, उनका सेमेस्टर एग्ज़ाम होता है, या आप कहीं ना कहीं इंगेज्ड होते हो किसी ना किसी कॉम्पिटिटिव एग्ज़ाम्स की प्रिपरेशन के लिए, तो आपको कोचिंग जाना है, आपको ट्यूशन लेने जाना है, बहुत सारी ऐसी चीज़ें होती हैं जहाँ मैक्सिमम बच्चे इंगेज्ड होते हैं। तो अगर हम लोग लाइव सेशंस रखेंगे ना तो लाइव सेशंस बच्चे अटेंड ही नहीं कर पाएंगे। इसीलिए हम लोग हमेशा ये प्रेफर करते हैं, तो हम लोग हमेशा क्या प्रेफर करते हैं, रिकॉर्डेड क्लास। आपके लिए तो कन्वीनियंट ही रहता है ना, आप अपनी कन्वीनियंस के बेसिस पे किसी भी पॉइंट ऑफ टाइम पे morning, evening, afternoon classes run करके देख सकते हो, ठीक है। तो लाइव सेशंस हम लोग नहीं रखते और लाइव सेशंस ना रखने का बहुत बड़ा रीज़न है कि जब सारे बच्चे एट अ टाइम अवेलेबल ही नहीं हो सकते तो लाइव सेशंस का कोई मतलब नहीं है। हार्डली 10% 20% अटेंड करेंगे और उनके लिए लाइव सेशन मतलब जस्टिफाइड ही नहीं है, ठीक है। दूसरा हमारे पास है स्टडी मटेरियल का ऑप्शन। तो स्टडी मटेरियल अगर आप लोग देखोगे ना, परचेज करोगे तो आपको पता चलेगा कि इतनी डिटेल में हमारी स्टडी मटेरियल है कि आपको कहीं से भी एक्स्ट्रा कोई कॉन्सेप्ट नहीं पढ़ना पड़ेगा, नहीं ढूंढना पड़ेगा, गूगल नहीं करना पड़ेगा, कोई बुक नहीं रेफर करनी पड़ेगी। और इसमें आपको एमसीक्यूज़ भी मिलते हैं हर एक सब्जेक्ट से रिलेटेड, कहीं कहीं तो सब्जेक्ट में चैप्टर से भी रिलेटेड आपको एमसीक्यूज़ मिलेंगे और वो सारे एमसीक्यूज़।
हम लोग क्लास में सॉल्व करवाएंगे। एंड लास्ट हमारी जो Test Series है ना, वो भी हमने बहुत ज़्यादा एडवांस लेवल में ड्राफ्ट की हुई है, क्योंकि इसमें आपको तीन तरह के टेस्ट मिलते हैं। पहला तो आपको मिलेगा चैप्टर वाइज टेस्ट, फिर मिलेगा सब्जेक्ट वाइज टेस्ट और फिर मिलेगा ओवरऑल टेस्ट, जिसको हम लोग फुल फ्लैश टेस्ट भी बोलते हैं। तो जैसे एक एग्जांपल दे रहे हैं कि मान लो हमने माइक्रो इकोनॉमिक्स से स्टार्ट किया, माइक्रो इकोनॉमिक्स के जितने भी यूनिट्स हैं Syllabus में जितने भी यूनिट्स दिए हुए हैं, लाइक पहला यूनिट है इंट्रोडक्शन टू माइक्रो इकोनॉमिक्स, उसका टेस्ट होगा, फिर theory of demand and supply का टेस्ट होगा, इसी तरीके से सारे यूनिट्स का टेस्ट होगा, फिर ओवरऑल माइक्रो इकोनॉमिक्स का पूरा मर्ज करके हम लोग टेस्ट लेते हैं तीन से चार। एंड ओवरऑल जो फ्लैश फुल फ्लैश टेस्ट है ये क्या है, ये सारे सब्जेक्ट्स इंक्लूड करेगा। सेम पैटर्न पे ये टेस्ट हम लोग रखते हैं जैसे हमारा एग्जाम कंडक्ट होता है, जैसे सेवेंटी फाइव एम सी क्यूज़ होते हैं ना एग्जाम में, हर एक एम सी क्यूज़ करेक्ट करने के लिए फोर मार्क्स और नेगेटिव मार्किंग है माइनस वन। तो ये पूरा जो पेपर है इसमें आपको थर्टी टेस्ट मिलेंगे और हमने वो सारे के सारे टेस्ट इसी तरीके से ड्राफ्ट किए कि आपको एक एग्ज़ाम का इन्वायरमेंट मिलेगा, ठीक है। बट ये टेस्ट हम लोग अभी नहीं कंडक्ट करके बाद में कंडक्ट करेंगे, क्योंकि जब तक आपका पूरा प्रेपरेशन नहीं हो जाता, सारे सब्जेक्ट्स का प्रेपरेशन नहीं हो जाता, नो डाउट ये फुल फ्लैश टेस्ट देने का कोई सेंस नहीं बनेगा, ठीक है। तो हमारी क्लासेस में आपको ये चीज़ें मिलेंगी, हमने एकदम डिटेल में बता दिया। इसके अलावा अगर आप चाहो, जैसे कुछ स्टूडेंट्स चाहेंगे कि मैम हम सेल्फ स्टडी करना चाहते हैं, तो ठीक है आप सेल्फ स्टडी कर लो, पर आप हमसे स्टडी मटेरियल परचेज कर सकते हो, Test Series परचेज कर सकते हो, क्योंकि स्टडी मटेरियल आपने परचेज कर लिया, वहाँ से आराम से सेल्फ स्टडी कर पाओगे। एंड खुद की प्रिपरेशन चेक करने के लिए आप Test Series की हेल्प से ये चेक कर सकते हो कि आपकी क्या प्रिपरेशन है। फिर भी अगर आपको फिर लास्ट में लगेगा कि हमारी प्रिपरेशन अप टू मार्क्स नहीं है, तो आप हमसे Online Classes भी परचेज कर सकते हो। तो हमने ना सारे पैकेज रखे हुए हैं जहाँ पे आपको ये तीनों साथ में भी मिलेगा, स्टडी मटेरियल अकेले मिलेगा, Test Series अकेले मिलेगा, study material with Test Series मिलेगा। तो हमने सारे ऑप्शंस दिए हुए हैं। बेसिकली आपको ये क्लासेस कहाँ से परचेज करनी है, हमारे ऐप से। ऐप की लिंक कहाँ है, अगर आप डिस्क्रिप्शन बॉक्स देखोगे ना तो आपको डिस्क्रिप्शन बॉक्स में इस ऐप की लिंक मिल जाएगी। आप ऐप पे जाओगे, क्लिक करोगे, आपको जो भी कोर्स परचेज़ करना है आप पेमेंट करके परचेज़ कर लोगे। आफ्टर that आपके पास डिटेल आएगी related to user ID and password, जिसकी हेल्प से आप लॉगिन करके पूरा का पूरा कोर्स हमारा देख सकते हो, ठीक है। हमने बेसिकली किया क्या है ये भी हम बता देते कि उस ऐप में आपकी कन्वीनियंस के लिए हर एक सब्जेक्ट के लिए आपको फोल्डर बना के दिया है, जिसमें आपको तीनों चीज़ साथ में मिलेंगी। पहली Online Classes मिलेंगी, फिर स्टडी मटेरियल मिलेंगी। जैसे मान लो हमने पहला सब्जेक्ट चूज़ किया माइक्रो इकोनॉमिक्स, ठीक है, तो उसकी आपको सारी क्लासेस एक जगह मिल जाएंगी, स्टडी मटेरियल मिल जाएगा और Test Series. तो आपको माइक्रो इकोनॉमिक्स के फोल्डर में ये तीनों चीज़ साथ में मिलेंगी। क्लियर? अच्छा, एक और चीज़ की हम क्लैरिटी दे दें कि जैसे अभी जो हमारा नाइन्थ ऑफ अगस्त से बैच स्टार्ट हो रहा है, उसके पॉइंट ऑफ व्यू से हम बता रहे हैं कि आपको सारे सब्जेक्ट्स ना, जो 24 सब्जेक्ट्स हैं, सारे सब्जेक्ट्स की classes, test series, study material हम साथ में नहीं प्रोवाइड करेंगे। उसका रीज़न ये है ना कि जनरली क्या होता है कि जब आपके पास इस तरीके से रिकॉर्डेड क्लासेस होती हैं तो आप लोग उसको टाइमली कवर नहीं कर पाते हो, कंप्लीट नहीं कर पाते हो। तो हम लोग ना नोटिफिकेशन के थ्रू आपको टाइमली बताते रहेंगे कि आज हमने इस सब्जेक्ट के पूरे मटेरियल को अपलोड कर दिया है related to online classes, related to study material and आपके पास क्या टारगेट है। जैसे मान लो नाइन्थ ऑफ अगस्त से हमने अपना बैच स्टार्ट किया तो हमने बता दिया कि नाइनटीन्थ ऑफ अगस्त तक आपको ये माइक्रो इकोनॉमिक्स की पूरी स्टडी मटेरियल गो थ्रू करनी है और हमारी पूरी क्लासेस आपको कवर कर लेनी है, रिवीजन करना है, ठीक है। तो इससे हमारा माइंडसेट रहेगा कि हाँ इतने से इतने का टारगेट है, क्योंकि आप खुद सोचो ना, बहुत सारे स्टूडेंट्स ऐसे हैं जिनको कॉलेज भी अटेम्प्ट करना है, सेमेस्टर एग्जाम भी देखने हैं और भी बहुत सारी तुम लोग की इंगेजमेंट रहती है। तो हम ना सफिशिएंट टाइम तुम लोग को देंगे सब्जेक्ट कंप्लीट करने का। एक और पॉइंट हम यहाँ बता दें कि ये जो Test Series है वो आपको अभी चैप्टर वाइज सब्जेक्ट वाइज नहीं दिखेंगी। जैसे आप क्लासेस परचेज कर लोगे, Test Series इंक्लूडेड हैं आपके पैकेज में, बट जो हम लोग Test Series है ना वो क्या करते हैं कि जैसे एक सब्जेक्ट कवर हो गया, उसको प्रॉपर रिविजन का टाइम दिया, फिर Test Series आएंगी, सो that तब तक आप लोग उसके लिए प्रिपेयर्ड भी रहोगे और बहुत अच्छे से Test Series अटेम्प्ट भी कर पाओगे। जनरली क्या होता है कि जब साथ में तुम लोग को Test Series प्रोवाइड किया जाता है ना, तो तुम लोग का पहला फोकस Test Series पे ही होता है। वो नहीं होना चाहिए। पहले तुम लोगों को अपना पूरा कॉन्सेप्ट क्लियर करना है, then Test Series पे स्विच करना है। तो वो टाइमली आपको नोटिफिकेशन मिलती रहेगी हमारे ऐप के थ्रू और उसी के अकॉर्डिंग आपको पूरा का पूरा हमारा कोर्स कवर करना है। अगर ये कोर्स आप लोग टाइमली कवर कर लोगे ना तो बहुत आराम से आपकी प्रिपरेशन हो जाएगी, अच्छी प्रैक्टिस हो जाएगी एमसीक्यूज़ की, एंड एट लास्ट फिर हम लोग फुल फ्लैश टेस्ट भी कंडक्ट करेंगे जिसमें अप्रॉक्स थर्टी टेस्ट होंगे। तो आपको एक ओवरऑल आइडिया लग जाएगा कि एग्जाम में आपको आ, कितने नंबर ऑफ क्वेश्चंस अटेम्प्ट करने हैं, आपकी प्रिपरेशन कैसी है, आपकी परफॉर्मेंस कैसी है, तो वो ओवरऑल टेस्ट से आपको पूरा एक आइडिया लग जाता है। क्लियर? अगर Test Series की बात करें तो Test Series के लिए हम क्लियर कट यहाँ बता दें कि आपको Test Series से रिलेटेड पीडीएफ्स मिल जाएंगी, ठीक है। उसके अलावा इसका ना डिटेल डिस्कशन क्लास आपको मिलेगा, क्योंकि बहुत बार क्या होता है कि बहुत सारे ऐसे एमसीक्यूज़ होते हैं जो कि हो सकता है कि हमने कॉन्सेप्ट में डील ना किए हों, बट क्योंकि एग्जाम में वैसे क्वेश्चन पूछते हैं तो हमने अपने Test Series में वो इंक्लूड किया हो। तो डिटेल डिस्कशन क्लास आपको मिलेगी। डिटेल डिस्कशन क्लास से आपका कॉन्सेप्ट क्लियर हो जाएगा और मार्क्स आपको तुरंत ही मिल जाएगा कि आपने कितना अचीव किया है, कितने मार्क्स का पेपर था, कितना मिला है आपको, वो तो आपको ऐप से ही डिटेल मिल जाएगी। ठीक, तो सिंपली जो भी स्टूडेंट्स इंटरेस्टेड हैं वो हमारे ऐप से क्लासेस परचेज कर सकते हैं और ऐप की लिंक आपको डिस्क्रिप्शन बॉक्स में दी गई है। इसमें एक और हम पॉइंट बता दें कि बहुत सारे बच्चे ये कहते हैं कि मैम हमने क्लासेस परचेज कर ली, अब अगर हमारी कोई क्वेरी है तो वो आप कैसे डील करोगे। सिंपली हम आपको अपना व्हाट्सएप नंबर देंगे, ठीक है। जब जैसे आपका इनरोलमेंट हो जाएगा आपको हमारा व्हाट्सएप नंबर मिल जाएगा और व्हाट्सएप पे आप अगर रजिस्टर्ड स्टूडेंट हो अगर आपने मैसेज किया है तो नो डाउट आपको आपकी क्वेरी का आंसर मिलेगा। हम ये तो नहीं प्रॉमिस करते कभी कि इंस्टेंट आंसर मिलेगा, बट इस बात की गारंटी होती है कि विद इन ट्वेंटी फोर आवर्स आपको आपकी क्वेरी का आंसर मिल जाएगा। बट जनरली ना हम लोग की जो क्लासेस आप लोग देखोगे ना, वो हमने इतनी डिटेल में डिस्कस की है, हर एक टॉपिक इतना डिटेल में डिस्कस किया है। हमारी कोशिश यही होती है कि तुम लोग की कम से कम क्वेरी बने, मतलब जितने क्वेश्चंस तुम लोग पूछ सकते हो ना, वो हमने ऑलरेडी क्लासेस में डील किए हुए हैं, हमने इतने डिटेल में डिस्कस किया है सारा टॉपिक। बट स्टिल तब भी हम मानते हैं कि बहुत सारे स्टूडेंट्स ऐसे होते हैं जिनकी कुछ ना कुछ क्वेरी तब भी रह जाती है, तो वो आप हमसे व्हाट्सएप पे पूछ सकते हो और उसकी गारंटी होती है कि वो आपको रिप्लाई मिलेगा ही मिलेगा। क्लियर? तो जो भी इंटरेस्टेड स्टूडेंट्स हैं जिनको क्लासेस परचेज़ करनी है, क्लासेस परचेज़ करने के पहले अगर आपको हमसे किसी तरह का कोई डिस्कशन करना है तो उसके लिए भी आपको व्हाट्सएप लिंक, टेलीग्राम लिंक सब आप देखोगे ना आपको डिस्क्रिप्शन बॉक्स में दिया गया है, आप वहाँ जाओ, आप हमसे डायरेक्टली कॉन्टैक्ट कर सकते हो। एंड आफ्टर that अगर आप सेटिस्फाइड हो तो आप क्लासेस परचेज करोगे, ठीक है। इसके अलावा अगर किसी स्टूडेंट की कोई भी क्वेश्चन है related to CUET M.Com entrance 2025 तो आप कमेंट बॉक्स में भी कमेंट कर सकते हो और आप हमसे डायरेक्टली व्हाट्सएप एंड टेलीग्राम पे भी कनेक्ट कर सकते हो। इसके अलावा हम ये बता दें कि हमारा टेलीग्राम पे एक चैनल है, उसको ज़रूर ज्वाइन कर लेना। व्हाट्सएप पे कम्युनिटी ग्रुप है, उस पर आपको टाइमली सारे अपडेट्स मिल जाते हैं कि कब हमारी कौन सी बैच स्टार्ट होने वाला है, कितने टाइम के लिए वो बैच चलेगा, क्या कोर्स ड्यूरेशन है, सारी चीज़ें, हमने यूट्यूब पे कौन सी क्लासेस अपलोड की हैं और बाकी भी जो पीडीएफ्स वगैरह हैं वो सब आपको हमारे Telegram as well as WhatsApp community group पे मिल जाता है। तो सबकी लिंक आपको डिस्क्रिप्शन बॉक्स में दी गई है, आप uh, सारे ग्रुप्स ज्वाइन कर लेना। एंड अगर आपकी स्टिल कोई भी कोई भी क्वेरी हो तो आप ज़रूर पूछना। अब हम लोग मिलेंगे हमारी नेक्स्ट क्लास में, जहां हम लोग डिस्कशन करेंगे, डिटेल डिस्कशन करेंगे कि Syllabus में कौन-कौन से जो सब्जेक्ट्स हमने बताए हैं उनमें कौन-कौन से topics exam point of view से रेलेवेंट हैं जो आपको पढ़ने हैं, ठीक है, क्योंकि कुछ ऐसे टॉपिक्स हैं जो आप स्किप कर सकते हो। आज के लिए बस इतना। Thank you so much.